बारबंकी जर्पत के बिकास कंड मसावली में सफाई करमचारियों का बोल बाला है सफाई करमचारी खेतर मेंना जाकर बलाक परिसर में जमें हुए है कुछ सफाई करमचारी बिकास कंड अधिकारी का निजी कारे करते हैं तो कुछ सफाई करमचारी सहायक विकास अधिकारी जानकी राम के असिस्टेंट है और उनसे कम्प्यूटर के कारे से लेकर के अपना निजी कारे सब कुछ करवाते हैं अब सोचने वाली बात या है कि गाओं में कूडे कामबार लगा हुआ है गाओं में सफाई करमचारी की भारी कमी है लेकिन अपने आराम के लिए विकास खंड मसौली के खंड विकास अधिकारी और सहायक विकास अधिकारी उनको बलाक में अपने निजी कारे के लिए लगाय हुई है और तो और ब्लाक में तैनाफ लगबत 6-7 सफाई करमचारियों के होसले इतने बुलंद हैं कि इनको किसी बात का डर नहीं है बिना इनकी परिमीशन के आप ना तो वीडियो से मिल सकते हैं और ना ही एडियो से आपको बता दे कि अगर यह नहीं आएंगे तो ब्लाक का काम ठ्यप हो जाएytyy अपको पर कि आप नाम ही बता दीजे अपना है अफवान है कि सुरेश कमाराम है चनत सुरेश चनत presents सुरेश चंत क्या पद है यहां पर गाउं के बिकास की पूंड जिम्मेदारी पूंड रूप से बलाक के अधिकारी निर्भर होती है लेकिन इस पर कोई भी बलाक का अधिकारी बोलने को तयार नहीं है इस सब्मंद में जब डीप्यारो रोहित भारती से बात की तो उन्होंने कारवाई की बात कही है आप देखना या है कि पावर वाले सफाई करमचारी ब्लाग परिसर से अपना कबजा हटाते हैं या ऐसे ही चलता रहेगा आपका नाम परदीपुमार आप क्या करते हैं किस पतपर है यहां ब्लाग में सफाई करनी है तो यह कम्प्यूटर आगे रखा है और आप कम्प्यूटर देख रहे हैं कि चेर पर बैठे हैं ठीक कम्प्यूटर चला होगे तो सफाई कौन करेगा यह परदीप है सफाई करमचारी है ब्लाग में बैठकर कुर्सियां तोड़ रहे हैं पेट तक निकल आया है बरांत इनकी बाप तो आपने सुन ली ही होगी इनका रवया जो है वो बता रहा है कि इनको उपर किसका हाथ है जब इनसे पूछा गया कि आप ब्लाग परिसर में बैठकर कुर्सियां तोड़ रहे हैं सफाई कौन करेगा तो इनका जबाब आया कि सरकार बताएगी कि सफाई कौन करेगा अगर आपने नहीं सुना तो दुबारा सुन लीजिए सुरेश चांदर और परदीप ये एडियो पंचायत के कार्याले में बताओर असिस्टेंट तैना आते हैं सारा कारेबार इनके उपर निर्भर है आप कौन है यहां ब्लाक कौन सा पता है आपका बीजिए यहां अपना काम कर रहे हूं कौन सा अच्छा लेका इस दिक लिए